कुछ सेलेक्टेड क्वेश्चंस हैं जिनके की answers write the formula of the following coordination compound. पहला क्वेश्चन है tetrammine di aqua cobalt third chloride, इसका स्ट्रक्चर अगर आप बनाते हो तो क्या बनेगा? Tetrammine di aqua cobalt third chloride. क्या क्या चीजें दी हुई हैं? तो आपको दिया हुआ है टेट्राअमाइन, डाई एक्वा बोल रहा है, कोबाल्ट थर्ड क्लोराइड बोल रहा है। तो अमाइन और एक्वा दोनों पे कोई चार्ज नहीं होता, न्यूट्रल लिगेंड होते हैं दोनों। तो कोबाल्ट थर्ड क्लोराइड आपको चाहिए तो कम से कम कितने सीएल होने चाहिए? तीन सीएल होने चाहिए। क्लोराइड बोल रहा है तो सीएल क्या हो गया? काउंटर आयन हो गया। गॉट इट? तो पहले वाले कंपाउंड का अगर मैं स्ट्रक्चर बनाऊं तो बनेगा सीओ एन एस थ्री का होल फोर, डाई एक्वा बोल रहा है तो एच टू ओ का होल ट्वाइस, कोबाल्ट। तो ये आंसर हो गया आपका पहले वाले का, यानी कि ए वाले का आंसर हो गया ये। अगला कंपाउंड है potassium tetracyanonickelate second, highly important. Potassium tetracyanonickelate second कैसे बनाओगे? तो साइनो कितनी बार लगे हुए? चार बार, और निकल के आगे क्या लग रहा है? एट, यानी कॉम्प्लेक्स पर कैसा चार्ज होगा? नेगेटिव, सही है। अब टेट्रासाइनो, साइनो पे कितना चार्ज होता है? माइनस का वन, लेकिन कॉम्प्लेक्स से प्लस का टू आ रहा है तो एटलीस्ट कम से कम कितने पोटेशियम होंगे? दो। और पोटेशियम किसमें आएगा? काउंटर आयन के अंदर। तो कंपाउंड का अगर आप स्ट्रक्चर बनाते हो बी वाले का तो वो कैसे बनेगा? के टू एन आई सी एन का होल फोर, गॉट इट। तो इसमें निकल का अगर आप ऑक्सीडेशन स्टेट निकालोगे तो निकल का आएगा टू। तो ये हो गया सेकंड वाले का answer K two N I C N four. उसके बाद अगला कंपाउंड है tris ethane one two diamine chromium third chloride, ठीक है। इथेन वन टू डायमीन का मतलब इथिलीन डायमीन हो गया, कितनी बार है? तीन बार, यानी कोऑर्डिनेशन नंबर कितना हो गया? एक में दो तो तीन में हो गए छह, तो क्रोमियम का कोऑर्डिनेशन नंबर कितना हो गया? सिक्स, कवर अप हो गया। और बाहर है क्लोराइड कितनी बार होना चाहिए, क्योंकि स्टेट कितनी आ रही है? थर्ड, तो क्लोरीन कितनी बार होना चाहिए? तीन बार। बना लो स्ट्रक्चर। तो ये हो गया सी आर ई एन का whole thrice C L three, got it. ये हो गया सी वाले का आंसर।
उसके बाद अगला कंपाउंड है amine bromo chloro nitrito nitrito N platinate second. कितने लिगेंड है? एक, दो, तीन, चार। और नाइट्राइटो जो है वो कौन से पार्ट से अटैच है? एन से अटैच है। तो आप उसको कैसे दिखाओगे? एनओ टू फॉर्म में। और पूरा कंपाउंड क्या है? पूरा कंपाउंड है प्लेटिनेट। पहले वाले का ये था, ये दूसरे का, तीसरे का, चौथे का, पांचवे का और छठे का। यानी कि जो मैंने अभी बताया amine bromo chloro nitrito N platinate, ये हो गया उसका स्ट्रक्चर डी वाले का। Got it? Platinate क्यों लगा रहे हैं? प्लेटिनेट सेकंड क्यों लगा रहे हैं? क्योंकि कॉम्प्लेक्स पे क्या चार्ज आ रहा है? नेगेटिव चार्ज आ रहा है। बाकी लास्ट वाला कंपाउंड है आयरन थर्ड हेक्सासाइनोफेरेट सेकंड। ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, it is very important. F E three F E four C N का होल सिक्स का whole thrice, it is very important. Next है write the IUPAC names of the following coordination compounds. तो पहले वाले का नाम हो गया hexaamine cobalt third chloride. Got it? बना के देखते जाओ। सेकंड वाले का क्या होगा? Pentaamine chloro, pentaamine chloro cobalt third chloride. अगले वाले का पोटेशियम हेक्सासाइनो फेरेट थर्ड। अगले वाले का पोटेशियम ट्रिस ऑक्सलेटो फेरेट थर्ड। अगले वाले का potassium tetrachloro, potassium tetrachloro palladate second. और लास्ट वाले का diamine chloro methanamine platinum second chloride. Got it? तो ये हो गए इन सभी कंपाउंड्स के नाम। अगला क्वेश्चन है the spin only magnetic moment of M N B R four two negative is five point nine B M. Spin moment की जो वैल्यू आ रही है वो 5.9 आ रही है। वजह B R weak field ligand है। अब अगर B R weak field ligand है तो एम एन पे चार्ज कितना आएगा? प्लस टू। तो डी में कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे? पांच। पेयर नहीं हो पाएगा क्योंकि बी आर किस में आता है? वीक फील्ड लिगेंड के अंदर आता है। तो डी में ये जो पांच इलेक्ट्रॉन है ये अनपेयर्ड कंडीशन के अंदर बैठे होंगे। मोमेंट अगर निकालते हो तो लगा दोगे formula under root N N plus two, N की वैल्यू को पुट करोगे फाइव, रूट थर्टी फाइव आएगा। रूट थर्टी फाइव की वैल्यू होती है five point nine two B M. Highly important question. अब इस क्वेश्चन का लॉजिक क्या बना कि बी आर किस में आता है? वीक फील्ड लिगेंड के अंदर आता है, तो इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग नहीं कराएगा, वीक फील्ड लिगेंड के अंदर आता है। Got it?
हाइब्रिडाइजेशन क्या आएगी निकल करके? चार लिगेंड के लिए, क्योंकि वीक फ़ील्ड है तो चार के लिए हाइब्रिडाइजेशन क्या आएगी? एसपी थ्री ज्योमेट्री का नाम हो गया टेट्राहेड्रल। ठीक है? स्ट्रॉन्ग फ़ील्ड लिगेंड होता तो यहीं पर ज्योमेट्री क्या आ जाती? स्क्वायर प्लेनर लेकिन स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री नहीं होगी, क्या होगी? टेट्राहेड्रल, जिसकी वजह से मोमेंट कितना आएगा? 5.9 बीएम का। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। NiCl4 to negative paramagnetic होता है, जबकि NiCO4 जो है वो डायमैग्नेटिक है और जबकि दोनों ही टेट्राहेड्रल है। तो इसकी वजह यह है कि Ni के अंदर, इस वाले पहले वाले कंपाउंड के अंदर Ni कौन से स्टेट में बैठा हुआ है? तो निकल बैठा हुआ है प्लस टू स्टेट में। निकल का ऑक्टेट एटॉमिक नंबर कितना होता है? ट्वेंटी एट कन्फिगरेशन करोगे कितना आएगा? आर्गन थ्री डी एट और फोर एस टू अब प्लस टू स्टेट में निकल बैठा हुआ है तो निकल आयन तुमने बनाया। चार्ज कितना आएगा? प्लस का टू तो दो इलेक्ट्रॉन फोर एस के निकाल दोगे फोर एस खाली हो गया। तो डी में डाल दो आठ इलेक्ट्रॉन तो ये थ्री डी ऑर्बिटल हो गया। थ्री डी के बाद मैंने जनरेट किया इसका फोर एस ऑर्बिटल इसके पीछे दे दिया फोर पी ऑर्बिटल जो कि खाली पड़ा हुआ है फोर एस खाली पड़ा हुआ है फोर पी खाली पड़ा हुआ है। एक, दो, तीन, चार, पाँच पाँच ऑर्बिटल के अंदर एक एक इलेक्ट्रॉन करके मैंने फिलिंग करी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, ठीक। उसके बाद छ सात, आठ। तो ये हो गया आठ इलेक्ट्रॉन, फोर एस खाली है, फोर पी खाली है। लगा क्या है? सी एल सी एल किसमें आता है? सी एल आता है वीक फ़ील्ड के अंदर। अब अगर सी एल वीक फ़ील्ड के अंदर आता है तो इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग तो नहीं कराएगा ना? तो बाहर के ऑर्बिटल खाली मिल जाएँगे बिल्कुल। तो हाइब्रिडाइजेशन क्या आ गई? एस पी थ्री एक एस और तीन पी तो N I C L four two negative कैसा हुआ? टेट्राहेड्रल लेकिन कितने अनपेड इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं तुमको? दो अनपेड इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं। अनपेड इलेक्ट्रॉन की वैल्यू कितनी आ रही है पहले वाले कॉम्प्लेक्स के अंदर? दो। यूपी मतलब अनपेड इलेक्ट्रॉन ठीक है? लेकिन अगर तुम NiCO4 बनाते हो, अगर तुम NiCO4 बनाते हो तो NiCO4 के अंदर निकल का ऑक्सीडेशन स्टेट निकालोगे, एक्स कार्बन पे कोई चार्ज होता नहीं है, पूरे कंपाउंड पे भी ज़ीरो चार्ज है तो निकल का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आएगा? ज़ीरो। तो निकल के ऊपर कोई चार्ज तो आएगा नहीं तो कॉन्फ़िगरेशन एग्जैक्ट लग जाएगी three D eight four S two four S बीच में भरा हुआ मिल जाएगा। थ्री डी में तुम डालोगे आठ इलेक्ट्रॉन तो पहले बना लो थ्री डी के ऑर्बिटल, ये बना लिया तुमने फोर एस के, इसके पीछे बैठा दिया तुमने फोर पी के ऑर्बिटल, ये बैठ गया फोर पी का। अब तुम इलेक्ट्रॉन की जब इसमें फिलिंग करोगे तो पाँच ऑर्बिटल बनाओ पहले, डी के एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब इसमें इलेक्ट्रॉन डालना शुरू करो, आठ इलेक्ट्रॉन तुम्हें डालने हैं तो डी में तो आएँगे आठ, पाँच तो ये हो गए, ये हो गया सातवां, ये हो गया आठवां। फोर एस में कितने इलेक्ट्रॉन है? तो फोर एस के अंदर है तुम्हारे पास दो इलेक्ट्रॉन। अब निकल पे कोई चार्ज तो है नहीं है, तो फोर एस जो है वो खाली तो होगा नहीं। अब टोटल मिला के कितने सी हुए? चार। तो चार को चार खाली ऑर्बिटल तो चाहिए, तीन पी के तो मिल ही रहे हैं, पी वाले तो तीन मिल ही रहे हैं, लेकिन एक ऑर्बिटल और चाहिएगा चार के लिए। इधर थ्री डी भी खाली नहीं है, इधर फोर एस भी खाली नहीं है, लेकिन सीओ जो क्या है वो किसमें आता है? सीओ किसमें आता है? सीओ आता है स्ट्रॉन्ग फ़ील्ड लिगेंड के अंदर। तो सीओ फोर्सफुली ये दोनों इलेक्ट्रॉन फोर एस के उठा के जंप किसमें करवा देगा? थ्री डी के अंदर। गॉट इट? एक इसमें गया इलेक्ट्रॉन और एक इसमें गया इलेक्ट्रॉन, तो ये दोनों इलेक्ट्रॉन इसमें आ जाएँगे। <clears throat> ये वाला इलेक्ट्रॉन तो पहले का है, तो जैसे ही इसमें आ जाएँगे तो ये वाला जो ऑर्बिटल है ये खाली हो जाएगा फोर एस वाला। तो फोर एस वाला ये जो ऑर्बिटल है ये खाली हो जाएगा। तो फोर एस का जैसे ही ये ऑर्बिटल खाली हो जाएगा तो ऐसी सिचुएशन में फोर एस का एक और फोर पी के तीन, इनको आपस में बाइंड अप कर लोगे तो हाइब्रिडाइजेशन तो वही आएगी एस पी थ्री। लेकिन अब की बार अगर चेक करो तो डी के जो सारे इलेक्ट्रॉन है वो कैसे हैं? पेयर्ड। डी में सारे इलेक्ट्रॉन कैसे हो गए? पेयर्ड। अब अगर इलेक्ट्रॉन पेयर्ड कंडीशन में आ जाएँगे तो कॉम्प्लेक्स कैसा हो जाएगा? डायमैग्नेटिक। इसलिए एनआईसीओ का होल फोर किसमें आता है? डायमैग्नेटिक कॉम्प्लेक्स के अंदर। तो ये इसका पूरा explanation. Calculate the overall complex dissociation equilibrium constant for CuNH3 का whole four two positive ion, given that beta four, वो बीटा के इनवर्स चलता है, तो इसकी वैल्यू कितनी हो गई? One upon two point one into ten की पावर थर्टीन। तो आंसर क्या हुआ? Four point seven into ten की पावर माइनस का फोर्टीन। किसकी वैल्यू? डिसोसिएशन कांस्टेंट की, यानी कि इनस्टेबिलिटी कांस्टेंट। यानी कि सिंपल एक बात इसमें याद कर लो कि कॉम्प्लेक्स की जो स्टेबिलिटी होती है डिपेंड करती है बीटा की वैल्यू पर। तो कॉम्प्लेक्स की इनस्टेबिलिटी जो हो गई वो इनवर्स हो गई तुम्हारी बीटा की वैल्यू पर। यानी कॉम्प्लेक्स का बीटा जितना ज्यादा होगा कॉम्प्लेक्स उतना कम स्टेबल होगा। सही है? इनस्टेबल अनस्टेबल होगा या इनस्टेबल होगा तो जल्दी तो टूटेगा ना, तो इसी का नाम क्या है? Dissociation constant. ये कुछ सारे क्वेश्चंस सेलेक्टेडली इंपॉर्टेंट।